Good morning students. So today's teaching topic is care of preterm baby. ठीक है, सो preterm baby जिसको आप अपरिपक्व शिशु भी बोलते हो, ठीक है, न्यूनेट्स होते हैं, मीन्स जो अपने जो नॉर्मल पीरियड होता है प्रेगनेंसी का उससे पहले जिनका बर्थ हो जाता है उनको हम preterm baby बोलते हैं। ठीक है, तो नॉर्मली जो प्रेगनेंसी का पीरियड होता है वो थर्टी सेवन वीक्स का होता है। तो जो थर्टी सेवन वीक्स से जो जिनका बर्थ पहले हो जाएगा उनको हम preterm baby बोलते हैं। अब नॉर्मल बर्थ वेट जो होता है वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ग्राम होता है। ठीक है, टू पॉइंट फाइव के जी होता है नॉर्मल बेबी का बर्थ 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 वेट। लेकिन प्रीटर्म जो न्यूनेट्स होते हैं उनका बर्थ वेट क्या होगा, ट्वेंटी फाइव ग्राम से कम होगा। सो डेफिनेशन preterm babies उनको बोलेंगे जिनका बर्थ थर्टी सेवन वीक से पहले हो जाएगा। ठीक है, अब इसके क्या कॉजेज़ हो सकते हैं? ठीक है, तो इसके कॉजेज़ होते हैं कुछ स्पॉन्टेनियस, मतलब जो खुद से हो जाते हैं, जैसे कि हेल्थ, मदर के हेल्थ स्टेटस से लो, अगर सोच उसकी सोशो इकोनॉमिक कंडीशन क्या है लो है तो उससे भी फ़र्क पड़ता है, तो इससे मदर को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा। या मल्टीपल प्रेगनेंसी है, काफ़ी प्रेगनेंसी हो, हो चुकी है तो इस वजह से भी preterm baby हो सकता है। या फिर प्लेसेंटा की कोई प्रॉब्लम होती है, ठीक है, प्लेसेंटल प्रॉब्लम की वजह से भी कि जो प्लेसेंटा पता है आपको, जिससे बेबी को क्या होता है न्यूट्रिशंस मिलते हैं जब वो मदर के फीटस में होता है, तो प्लेसेंटल प्रॉब्लम्स भी होती हैं कि प्लेसेंटल प्रॉब्लम की वजह से भी बेबी का बर्थ पहले हो सकता है। और प्रीमेच्योर प्रीटर्म लेबर है, और अगर मदर का वेट का लो है उस वजह से भी हो सकता है। ठीक है, ये सारे स्पॉन्टेनियस कॉजेज़ होते हैं जो खुद से हो जाते हैं। ठीक है, बॉडी के बॉडी पे डिपेंड करते हैं। अब इसके बाद है अगर मदर को कोई काफ़ी लंबे टाइम से कोई डिजीज़ चल रही है उसकी वजह से भी हो सकता है। एंटीपार्टम हेमरेज हुआ है मदर को, एंटीपार्टम हेमरेज मीन्स मतलब कि प्रेगनेंसी से पहले ब्लीडिंग हुई है कुछ ज़्यादा ही हैवी अमाउंट में, तो उससे भी हो सकता है। या फिर अगर मदर की हिस्ट्री है सिगरेट स्मोकिंग या फिर अल्कोहल वो लेती है तो उस वजह से भी हो सकता है। प्रेगनेंसी के टाइम में ज़्यादा इमोशनल स्ट्रेस अगर मदर को है उससे भी हो सकता है। ट्रॉमा है, कोई इंजरी हो गई, ठीक है, और कंजेनिटल मालफॉर्मेशंस भी होते हैं कुछ, उसकी वजह से भी preterm baby हो सकते हैं।
अब इसके बाद है preterm baby के क्लिनिकल फीचर्स क्या होते हैं, मतलब वो दिखने में कैसे होते हैं, हम कैसे पता चलता है कि ये preterm baby है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं उनके अपीयरेंस में। तो जो preterm baby होते हैं उनका जो साइज होता है, ठीक है, जो हेड का जो फेस होगा उनका स्मॉल होगा, लेकिन हेड क्या होगा, एक्स्ट्रा लार्ज होता है, ठीक है। और आपने देखा होगा बेबी के हेड में हम दो एक आपको दिखते हैं यहाँ पे फंटनेली जिनको बोलते हैं, ठीक है, मीन्स कि जिसको आप प्रेस करने पे जो अंदर की तरफ जाता है, ठीक है। दो फंटनेलीज होती हैं, एक आगे की तरफ होती है जिसको एंटीरियर फंटनेली बोलते हैं और जो पीछे की तरफ होती है उसको पोस्टीरियर फंटनेली बोलते हैं। तो इनका एक टाइम पीरियड होता है, इसके बाद ये क्लोज हो जाती हैं। जैसे कि जो एंटीरियर वाली होती है वो एटीन मंथ्स में वो हो जाती है, क्लोज हो जाती है। पोस्टीरियर वाली जो होती है वो टू आफ्टर टू ईयर के बाद क्लोज, एट के बाद क्लोज होती है। तो इसमें क्या होता है कि जो फंटनलीज होते हैं बेबी के, जो preterm बेबीज़ होता है उसमें वो लार्ज होते हैं, ज़्यादा ही बड़े होते हैं, ठीक है। चिन जो होगी बच्चे की वो स्मॉल होगी, आइज़ क्या होंगे, प्रोट्रूड होंगे आगे की तरफ को, ठीक है। और इसके अलावा क्या होता है कि जो पूरी लेंथ होती है बच्चे की हेड से लेकर लेग तक, वो क्या होती है, फोर्टी सेवन सेंटीमीटर से भी कम होती है, ठीक है। और हेड सरकमफ्रेंस जो होता है वो थर्टी थ्री सेंटीमीटर से भी कम होता है। हेड सरकमफ्रेंस मतलब हेड की गोलाई जो नापते हैं जिस, वो क्या होती है, थर्टी थ्री सेंटीमीटर से कम होती है। ऐसे ही जो चेस्ट सरकमफ्रेंस होता है, चेस्ट की परिधि को नापते हैं, वो थर्टी थ्री सेंटीमीटर ज़्यादा होती है, ठीक है। और ऐसे बच्चे में क्या होता है कि अब बच्चे में दो, मैंने आप बताया था कि लेनुगो हेयर्स होते हैं और वर्निक्स केसियोसा होता है, ठीक है, जो कि बच्चे को वर्निक्स केसियोसा मीन्स उसके ऊपर एक चिपचिपा सा पदार्थ होता है जो उसको आ, किसी भी तरीके के इन्फेक्शन से या फिर उसकी स्किन को वार्म करे रखता है, ठीक है। तो ऐसे बच्चे में क्या होता है कि preterm baby में वर्निक्स जो केसी होता है वो बहुत कम होता है, ठीक है। चिपचिपा जो पदार्थ वाइट कलर का दिख रहा है, वाइट और येलो, ये बहुत कम होता है। और लेकिन जो हेयर होते हैं, लेनुगो हेयर्स क्या होते हैं, नॉर्मली बच्चे में जब वो बर्थ के टाइम में लेनुगो हेयर्स नहीं होते, बहुत कम होते हैं मीन्स कि, लेकिन preterm बेबीज़ में वो ज़्यादा होते हैं। और जो फैट होता है बेबी के अंदर वो भी कम होता है, ठीक है। और जो ब्रेस्ट नोड्यूल्स होंगे वो भी स्मॉल होंगे, ठीक है। और स्किन क्या होगी, बहुत पतली होगी और पिंकिश नहीं, पिंकिश होगी ज़्यादा ही, ठीक है। और तो ये characteristics हैं बच्चे के कि वो दिखने में ऐसा होता है। और भी चीज़ें हैं इसमें।
ठीक है। और ऐसे बच्चे की जो एक्टिविटी होती है वो बहुत पुअर होती है। नॉर्मली बच्चे क्राई करते हैं, ऐसे बच्चे ज़्यादा क्राई भी नहीं करेंगे। और कुछ रिफ्लेक्स होते हैं जैसे बच्चे में सकिंग रिफ्लेक्स, जिससे वो मदर के निपल्स को सक करता है, स्वेलोइंग जिसकी वजह से मिल्क को स्वेलो करता है, और मोरो रिफ्लेक्स, मोरो रिस्पॉन्स की अपने हेड को जिस तरफ आप अपनी फिंगर को लेके जाएंगे उस तरफ आपकी तरफ हेड करेगा। तो ये रिफ्लेक्स भी preterm babies में नहीं होते हैं, ठीक है। अब इसके अलावा कुछ चीज़ें हैं जैसे कि एयर कार्ट, एयर, एयर लोब देखा होगा जो बच्चे का न्यू, जो नॉर्मल बेबी होता है, ठीक है, उसका जो एयर कार्टिलेज होता है, एयर का जो नीचे वाला हिस्सा जो आपको दिख रहा है, देखो ये पूरी तरीके से बना होता है, ठीक है। लेकिन preterm babies में क्या होता है कि जो एयर का कार्टिलेज होता है, ठीक है, नीचे वाला जो जहाँ जो हिस्सा होता है कान का, वो बना हुआ नहीं होता है, ठीक है। और कान ईज़िली उसके फोल्ड हो जाएगा। देखोगे तो आप अगर उसको फोल्ड करने की कोशिश करोगे तो एयर्स को उसको ईज़िली फोल्ड हो जाएंगे, ठीक है। और आप अगर सोल देखोगे बच्चे के पैर के तले को देखोगे तो जो नॉर्मल बच्चा होता है उसका उसमें क्रीजेस जैसी दिखती हैं ज़्यादा, ठीक है। लेकिन जो preterm babies होता है उसमें बहुत रिंकल्स होंगी पैर में, ठीक है, और ज़्यादा कठोर जैसा दिखता है पैर, ठीक है। ये है, देखो ये नॉर्मल बच्चे में लेनुगो है, ये नॉर्मल बेबी का है और ये preterm baby का है जिसमें ज़्यादा हेयर है। ये सोल देख रहे हो आप, ये नॉर्मल बेबी का सोल है, ठीक है, और ये preterm baby का सोल है। जेनाइटल्स में जो जेनाइटल्स होते हैं, ठीक है, वो भी पूरी तरीके से नहीं बने होते हैं, ठीक है, फीमेल और मेल स्ट्रक्चर का दिखाया है। और इसके अलावा ही ग्रेस्पिंग रिफ्लेक्स नहीं होता है। नॉर्मली क्या होता है कि न्यूबॉर्न बेबी अगर आप उसके अपने उसको फिंगर देंगे अपनी तो अपने आप को अपनी तरफ पकड़ लेगा, लेकिन preterm baby ऐसा नहीं करता है। और हील टू एयर मैनूवर, अगर देखोगे तो आप जो बच्चे की हील होती है, ठीक है, हील से अगर आप एयर उसके पैर के हील को अगर कान तक लेके जाओगे तो नॉर्मली वो नहीं जाती है, लेकिन preterm babies में क्या होता है कि वो आर, आराम से इजीली मुड़ जाएगी, क्योंकि ऐसे बच्चे में क्या होता है कि मसल भी अच्छे से बनी नहीं होती है। और इसके अलावा ही अगर बच्चे के हाथ को आप, ठीक है, हैंड को अगर चेस्ट की तरफ लेके जाएंगे वो भी इजीली फोल्ड हो जाएगा।
अब ऐसे बच्चे में क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती हैं, ठीक है। तो प्रीटर्म जो बेबीज़ होते हैं उनको बहुत हाइपोथर्मिया हो जाता है, मीन्स उनकी बॉडी का टेम्परेचर वो मेंटेन नहीं कर पाते, बहुत कम चले जाता है, नॉर्मल टेम्परेचर से बहुत कम चले जाता है और उनको ब्रीदिंग डिफ़िकल्टीज़ होती हैं और एक एपनिया जिसको बोलते हैं सांस रुक जाना, वो होता है उन पर, ठीक है। रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम हो जाता है रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड, एनीमिया, इन्फेक्शन, ठीक है, ये कॉमन बीमारियाँ हो सकती हैं preterm babies में। और उसके साथ ही क्या होता है कि उनको आगे चल के बाद में इंटेलेक्चुअल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ठीक है, विज़न आँखों की और हियरिंग लॉस हो सकता है। अब ऐसे बच्चों का मैनेजमेंट कैसे करना है, ठीक है। तो preterm babies जो होते हैं उनका सबसे पहले मैनेजमेंट स्टार्ट हो जाता है बर्थ में, जब उनका बर्थ होता है। सेकंड, उनको अप्रोप्रिएट प्लेस में केयर देनी है, थर्मल प्रोटेक्शन करना है। थर्मल मीन्स उनके बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करना है। जैसे मैंने आपको बोला कि वो अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पे उनके बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करना होता है। फ्लूइड्स देने होते हैं उनको, फीडिंग करानी होती है टाइमली, और साथ साथ में मॉनिटर करते रहना है ऐसे बच्चों को, ठीक है। तो बर्थ में हम क्या देते हैं कि ऐसे बच्चे जो होते हैं मीन्स कि जो जिनका वज़न सौ ग्राम थाउजेंड ग्राम से कम होता है, ऐसे बच्चों को क्या होता है कि ब्रीदिंग सपोर्ट चाहिए होता है, मीन्स कि उनको ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। तो ऐसे में उनको इंटूबेशन एक प्रोसीजर होता है जिसमें कि एक नली को डालते हैं, ठीक है, श्वास नली में, जिससे कि आर्टिफिशियल हम ब्रीदिंग देते हैं बच्चों को बाहर से, ठीक है। जो लंग फंक्शन नहीं करते हैं, उसके मैच्योर नहीं हुए तो बाहर से एयर देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं, उसको इंट्यूबेशन बोलते हैं। तो ऐसे बच्चे जो होते हैं लो बर्थ वेट वाले, उनको ऑक्सीजन सपोर्ट दिया जाता है, ठीक है, बर्थ के टाइम में ही। और एक जब बर्थ के बाद उनको एकदम से ड्राई करना है और एक वार्म रेडिएंट वार्मर होता है, ठीक है, उसमें रखा जाता है जिससे उनके बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन रहे। विटामिन के का इंजेक्शन दिया जाता है इनको बर्थ के तुरंत बाद ही zero point five M G intramuscular, ठीक है। और ये हो गया ऑक्सीजन सपोर्ट ब्रीदिंग के लिए हो गया। और इम्यूनाइजेशन मम्मीफिकेशन करना है, मीन्स उनको मदर के बर्थ के बाद तुरंत क्या करते हैं, ड्रैग हम सीधे मदर के चेस्ट में ब्रेस्ट में बच्चों को रख देते हैं जिससे कि उसको मदर से हीट मिले, ठीक है। और कंगारू मदर केयर ऐसे बच्चों को दिया जाता है। मैंने आपको इससे पहले एक टॉपिक पढ़ा था, उसमें बताया था कंगारू मदर केयर। और वार्मर रेडिएंट फॉर्म में जो होता है उसमें रख देते हैं बच्चों को। ब्रेस्ट फीड कराना होता है इनको कंटिन्यूसली, ठीक है। और इसके बाद ऐसे बच्चों को क्या होता है कि फिर उसके बाद भी इनको, बर्थ के बाद भी इनको, जैसे कि आफ्टर वन ईयर टू ईयर के बाद भी इनको बहुत स्पेशल केयर की ज़रूरत होती है। तो ऐसे बच्चों में क्या होता है कि प्रोटीन डेली इनको टेन परसेंट डेली कैलोरी जितना देते हैं टोटल कैलोरी में से टेन परसेंट प्रोटीन होना चाहिए उनकी डाइट में, क्योंकि क्योंकि उनके बॉडी का वेट क्या होता है, कम होता है। और ऐसे बच्चों को ब्रेस्ट फ़ीड कंटिन्यूस कराना है, कार्बोहाइड्रेट भी प्रोटीन इनको ज़्यादा देना है, ठीक है, इन्फेक्शन से बचाना है, इम्यूनाइजेशन करना है और फाइव क्लीन प्रैक्टिसेस यहाँ पे की जाती हैं, ठीक है। जब बेबी का बर्थ होता है, जो कॉर्ड होती है, अम्बिलिकल कॉर्ड होती है, उसको कट करने के तरीका है कि क्लीन हैंड होने चाहिए। उससे भी अम्बिलिकल कॉर्ड से भी बच्चे को बहुत इन्फेक्शन हो जाता है। तो ऐसे में क्या होना चाहिए, फाइव हम क्लीन प्रैक्टिसेस का यूज़ करते हैं। क्लीन हैंड होनी चाहिए जो कट कर रहा है, क्लीन कॉर्ड होनी चाहिए, क्लीन कॉर्ड क्लैंप होना चाहिए जिससे क्लैंप करते हैं कॉर्ड को, वो क्लीन होना चाहिए। सरफेस जहाँ पे बच्चे को रखा है वो सरफेस क्लीन होना चाहिए, ठीक है, क्लीन प्रोसीजर होना है क्लीन। तो हम फाइव क्लीन प्रैक्टिसेस से वहाँ पे कॉर्ड से, अम्बिलिकल कॉर्ड से बच्चे को जो इन्फेक्शन होता है उसको रोक सकते हैं। इसके साथ ही मैंने आपको बोला था कि अभी हमने केयर दे दी बच्चों को तो हम मॉनिटरिंग करते हैं, इसकी लगातार देखते रहना है उनके वाइटल साइंस को, ठीक है। ऐसे बच्चे का टेम्परेचर कम होगा, हार्ट रेट कम होगा, रेस्पिरेशन कम होता है उनका नॉर्मल से, कलर पिंक होता है, पेल भी हो सकता है, ब्लू येलो हो सकता है, ठीक है। फ्लूइड्स देते हैं ऐसे बच्चों को, फ्लूइड्स मीन जो आईवी फ्लूइड्स देते हैं स्टार्ट करने हैं, और ब्रेस्ट फीडिंग कंटिन्यू करानी है, और वेट गेन हो रहा है नहीं हो रहा है ये चेक करते रहना पड़ता है, ठीक है। ये नॉर्मली है कि ऐसे बच्चों को जब हॉस्पिटल में रखा जाता है तो और रेडिएंट वार्मर में रखा जाता है, ठीक है। साथ साथ में इनको वेंटिलेटर से भी अटैच किया जाता है जिससे इनको ऑक्सीजन सपोर्ट मिलते रहे। फीडिंग के लिए इनको आर्टिफिशियल जो ट्यूब डालते हैं नाक से, एनजी ट्यूब वो डालते हैं। ऑक्सीजन सेचुरेशन चेक करना होता है इनका टाइम टाइम में, ठीक है। और ईसीजी और ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग करनी होती है, ठीक है। तो ये वीडियो थी preterm babies के बारे में कि preterm babies को क्या, preterm babies क्या होते हैं, उनकी क्या क्या साइन है, कैसे पता चलता है कि वो preterm baby हैं, ठीक है। पहले तो हम वेट से पता लगाते हैं, दूसरी चीज़ें उसके बॉडी के अपीयरेंस से भी, जैसे उनके हेड जो हेड साइज होगा वो ज़्यादा होगा, बॉडी में लेनुगो हेयर्स जो होते हैं वो होते ज़्यादा होते हैं, वर्निक्स केसियोसा कम होगा जो थिक वाइट मटेरियल होता है। और इसके साथ में मेल मेल अगर बेबी है तो उसमें जो जेनिटल्स होते हैं डेवलप नहीं होते हैं, ऐसे फीमेल्स में भी डेवलप नहीं होते हैं। और एयर कार्टिलेज क्या होता है वो भी अच्छे से नहीं बना होता है। और अगर आप उसके पाम में देखोगे तो पाम में जो क्रीजेज होती हैं वो भी नहीं होती हैं, ठीक है। और बेबी का मस एक्टिविटी बहुत डल होती है, ऐसे बेबी ज़्यादा क्राई नहीं करते हैं। तो इनका मैनेजमेंट यही है कि इनको बर्थ के टाइम में केयर देनी है, ठीक है। आफ्टर बर्थ के बाद तुरंत इनको सक्शनिंग करते हैं, ठीक है। सक्शनिंग से मतलब अगर कुछ अंदर इनके फ्लूइड है, ठीक है, तो उसको निकालते हैं और उसके बाद फिर मदर से इनको कंगारू मदर केयर हम दे सकते हैं, ड्राई करके तुरंत मदर के ब्रेस्ट में इनको रखते हैं, विटामिन के इंजेक्शन्स देते हैं।
और उसके बाद फिर रेडिएंट वार्मर में इनको रखा जाता है, जिससे इनका टेम्परेचर इंक्यूबेटर या रेडिएंट वार्मर में रखा जाता है, ऑक्सीजन सपोर्ट दिया जाता है ऐसे बच्चों को।